खड़गे के जहरीले सांप के बाद अब बेटे प्रियांक ने मोदी को कहा ऐसा नालायक बेटा। नमस्कार दोस्तों, मैं रतन सिंह और आप सभी का Trigger Newz में स्वागत है। कांग्रेस अध्यक्ष mallikarjun kharge द्वारा प्रधानमंत्री मोदी को जहरीला सांप कहने के बाद अब उनके बेटे ने पीएम पर हमला बोला है। mallikarjun kharge के बेटे प्रियांक खड़गे ने सोमवार को पीएम मोदी को नालायक बेटा कह डाला। गौरतलब है कि mallikarjun kharge के हमले पर पीएम मोदी ने भी करारा जवाब दिया था। कर्नाटक में सभा को संबोधित करते हुए उन्होंने कांग्रेस पर निशाना साधा था। पीएम ने कहा था कि कांग्रेस को विकास के बारे में चर्चा करनी चाहिए थी, इसके बजाय वे सांप और उसके जहर के बारे में चर्चा कर रहे हैं। प्रियांक खड़गे ने सोमवार को कलबुर्गी में सभा को संबोधित करते हुए पीएम मोदी पर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि जब प्रधानमंत्री कलबुर्गी में आए थे तो उन्होंने कहा था कि आप सब डरिए मत, बंजारा समुदाय का एक बेटा दिल्ली में बैठा है। प्रियांक ने आगे कहा कि ऐसा नालायक बेटा बैठेगा तो घर कैसे चलेगा। बता दें कि प्रियांक के पिता और कांग्रेस अध्यक्ष mallikarjun kharge ने पीएम मोदी की तुलना जहरीले सांप से की थी। उन्होंने कहा कि पीएम मोदी एक जहरीले सांप की तरह हैं, आप चेक कर सकते हैं कि वह जहरीले हैं या नहीं, लेकिन आप जैसे ही चेक करेंगे मर जाएंगे। हालांकि बाद में उन्होंने अपने बयान पर स्पष्टीकरण देते हुए कहा था कि उनका इरादा किसी को ठेस पहुंचाने का नहीं था। प्रियांक खड़गे के पीएम मोदी को नालायक बेटा कहने पर भाजपा ने पलटवार किया है। भाजपा नेता शोभा करंदलजे ने कहा कि कांग्रेस अध्यक्ष ने प्रचार के दौरान पीएम मोदी को सांप कहा था, अब उनका बेटा प्रधानमंत्री को नालायक कह रहा है। प्रियंका गांधी ने पीएम मोदी को हिटलर कहा था। भाजपा नेता ने आगे कहा कि कांग्रेस को पता होना चाहिए कि वह भाजपा के नहीं बल्कि पूरे देश के प्रधानमंत्री हैं। कर्नाटक के लोग उनको प्यार करते हैं। पिछले दो दिनों में उन्होंने प्रधानमंत्री के लिए अपार मोहब्बत दिखाई है। इतना ही नहीं, शोभा करंदलजे ने यह भी कहा कि कर्नाटक आने वाले विधानसभा चुनाव में इस सबसे पुरानी पार्टी को कड़ा सबक सिखाएगी। Bureau report, Trigger Newz.